प्रात्य क्लास चल रहा था 26-11-1960, मंगलवार को तीसरे पीज की एकदम मध्यादी में बात चल रही थी, मुख्य बात है अपन को आत्मा समझने की, और साथ में मुझे याद करेंगे तो तो मारी आत्मा प्यूर बन जाएगी, अगर बीच में कुछ भी इंप्यूर टी में जाते हो तो फिर वो मेहनत जो करते हो, और यह जो एक दफा बूल करने से उनका एक गुणा ही वो दंड मिल जाता था, वो तो भक्ति मेहर की बात है, अभी वो बाबा का बनने के बाद, फिर तो वो नाम बदनाम हो जाता है ना, तो दोखो गाया भी जाता है, सदुगुरू का निंदक ठोर न पादे, कोई भी उल्टा सुल्टा काम करने वाला वो ठोर नहीं पाएंगे, जो कर्मेंद्रियों से कुछ भी उलट काम करेंगे, अब तो भक्ति मार्ग में साधुसंत मात्मा ऐसे ही कह देते हैं, सदुगुरू निंदक ठोर न पादे, उनके पास काउन सा ठोर हैं, अपनाई घर गाट छोड़के आते हैं, ठोर की बात तो यहां की है, जहां नमबर वार नेक कुरियों के ब्राह्मन बनते हैं, सो देवता बनते, तो उच तेउच कुरी के ब्राह्मन सो सूरिवन सी देवता घराने में ठोर नहीं मिलेगा, अभी देखो कितनी अच्छी समझानी है, कि अगर तुम मेरी मत पर नहीं चलेंगे और पवित्र नहीं रहेंगे, तो और फिर आप पवित्र बन जाएंगे या कोई भी बात में, तो उसका दंड तो सोग उना पड़ेगा, जिसे ये विवेक कहते हैं, कि बरो बार हम जो भूल करते हैं, वह हम याद नहीं कर सकते हैं, तो इतना उंच पड़ नहीं पाएंगे, तो ऐसे नहीं कहते हैं, कि नहीं पुर्शार्थ, पुर्शार्थ के लिए टाइम लगता है, यह तुम बच्चों को टाइम मिला हुआ है, और मैं आता ही हूँ, और उसके लिए टाइम भी पूरा कोई पूछते हैं, तो तुम को साबती भी दे सकते हैं, तुम भी दे सकते हो, कि जिस सतन में, जिस सतन के हम बच्चे कहते हैं, ब्रह्मा कुमार कुमारियां, और वो ब्रह्मा कुमार कुमारियां भी तो मनुस्य हैं ना, और जिसकी बच्चे हैं, बाप के, प्रजापिता ब्रह्मा के, तो बो भी मनुस्य हैं, मनुस्य का नाम है, और शिव बाबा का कोई मनुस्य का या देवता का नाम तो है नहीं, वो तो ना वनुस्य बनता है, ना देवता बनता है, वो तो सुप्रीम आत्मा है, ऐसे उसको कहेंगे, फिर सुप्रीम होने के कारण उनको परम आत्मा कहा जाता है, तो वो तो आते ही नहीं हैं, और आते भी हैं, तो नीचे उपर तो होते ही नहीं हैं, ना पतित होते हैं, ना पावन होते हैं, तो वो बैठ करके समझाते हैं, बहुत अच्छी तरह से बच्चों को, कि मुझे याद करने से, तुमारी ये जो पाप हैं, जन्म जन्म अंतर के, और इसे जन्म के भी, वो साब कट जाएंगे, अगर बीचे में कुछ पाप करेगा, तो वो पाप सवगुना बन जाएगा, और उससे फिर क्या होगा, तुमारा पद कमती हो जाएगा, अब ये तो बच्चे समझते हैं, खुद ही अच्छी तरह से समझते, कोई जानवर बुद्धी तो नहीं है, फिर भी बुद्धी तो मुनश्यों की है, और मुनश्य बुद्धी कोई बैट करके बाप समझाते हैं, कोई जानवरों के लिए तो नहीं समझाते हैं, कि तुम सतो प्रधान थे, और अभी तुम तमो प्रधान बने हो, अभी सतो प्रधान बनने के लिए मुझे याद करो, तो यह सब बात तो मुनश्यों को बैट करके समझाते हैं, हाँ, इतना जरूर है, कि मुनश्य की जो बुद्धी है, वो अभी जानवर से भी बत्तर हो चुकी है, अभी उनको फिर समझाने के लिए, क्योंकि जानवरों को भी तो देते हैं ना, कहते हैं तुम गदे हो, तुम तो उंटो हो, तुम मकना हात ही हो, बंदर हो, तुम तो कुत्ते हो, यह तो, यह सबी बहुत बच्चे हैं, कुन में चाहिए साउकार हो, गरीब हो, कोई भी हो, यह उनके मुक से यह गालियां निकलती जरूर हैं, क्योंकि जो जैसे हैं वो वैसे एक दो को कह देते हैं, पर समझ में नहीं आते हैं, वो समझते हैं, यह सी कुड़ी कोई कहते हैं, पर बाप आ करके समझाते हैं कि नहीं, लोग प्राय है, ऐसे ही हो गए हैं, बिलकुल ही, कहां भी देखो इनकी ल्याकत तो देखो, और मत्था टेकने वालों की और छमा मांगने वालों की, और फिर रहम मांगने वालों को भी तो देखो, है तो सही ना, तो ये भी बच्चों को वंडर ही लगते हैं, क्या हम यह थे और इतना नीचे गिरे हैं चौरासी जन्मों के अंदर जो बिल्कुल ही चट्ठक हाथे में चले गए तो देखो पतित और पावन का फर्क बाप दिखलाते हैं देखो अब क्या हो गए समझाते हैं मीठे बच्चों देखो कैसा प्यार से समझाते हैं तुम यह दैवी घराने के थे अभी ऐसे नहीं कहते हैं कि तुम सभी यही थे जो तुम यहां भी कहते हैं कि हम तो सभी यही बनेंगे बोलो यह लक्ष मीनारान जैसे तो साब बन ही नहीं सकते हैं क्यों कि अपनी चाल को भी तो देखो कि तुम बन सकते हो औरों को भी तो देखो तो कोई बन सकते हैं कभी भी अगर ऐसे हो तब तो कहेंगे कि फिर सभी फूलों का बगी चाल अगर ऐसे हो तो तुस्यों बाबा को सिर्फ फूल चड़ाते गुलाब के फूल चड़ाते बस फिर तो कोई दूसरा का फूल है और वो दतूरे का फूल कुछ भी नहीं चालते साब एक जैसे बन जाते दतूरे का फूल देखा है है कैसा होता है कितना लंबे छेद वाला थो बताया शिव बाबा को साब तरह के फूल चड़ाते हैं क्योंकि सब एक जैसे तो बनते नहीं है पर यहां तो गाया जाता है कि फूल भी चड़ाते हैं तो अक भी चड़ाते हैं अर्थात बाबा के बच्चे फूल भी बनते हैं तो अक भी बनते हैं काटे वाला फल भी चड़ाते हैं दतूरा यह है वो पास और नापास की बातों बातों की बात यह यह दस्टांत देने के लिए बातें हैं 26 ग्यारह उन्निस और सट की प्रात्य क्लास का चौथ अपे तो बरव बहर और यह भी है जरूर बनना है ऐसा नंबर वार कुर सार्थन सार क्योंकि यह बापने समझाया है और बच्चे भी समझते हैं कि यह तो पूरी राज़ानी स्थापन होती है इसे में तो सापत रहके चाहिए और वो तो खुद ही समझते हैं कि यह यह जो पड़ते हैं यह कोई राज़ानी नहीं बनेंगे कि यह कोई को आप समान बनाते ही नहीं है यह तो जरूर समझते हैं कि हां या तो यह साउकार होगा अभी यह साउकार बनेगा वो तो बाप जाने तो बच्चे तो अभी नहीं जान सकते हो परन्तो हां आगे चल करके तो तुम बच्चे बहुत समझ जाएंगे कि यह फलाना कैसा बाप का मददगार है है ना मन्सा वाचा कर्मना किस तरह का मददगार है तो हरे को अपना मन्सा वाचा कर्मना का पोता मिल तो होता है तो वो तो करेंगे बही यह बाप जानते हैं अच्छी तरह से यह जो कोई भी हैं जो भी बच्चे जुन्होंने कल्प कल्प जो कुछ किया है वो ही तो करेंगे उसमें भी कोई फर्क नहीं रहेगा परंतु वो करेंगे जबकि फिर बाप करकर बैठ करके साव धाम और पॉइंट्स भी देते रहते हैं बही ऐसा ऐसा करने से और ऐसे ऐसे याद करने से याद करना है और कुछ ट्रांसफर करना है है ना बच्चे तो उसका भी तो द्रस्टांत तो है रहे बच्चों के आगे और द्रस्टांत तो एक ही रहते हैं दो रहते हैं और यह भी जानते हैं कि बरोबर बाप समझाते हैं बच्चों तुम जो मेरे अर्थ ज्ञानकाल में भक्ति मार्ग में इश्वर अर्थ करते थे अब कहते थे इश्वर अर्थ है देते थे पापियों को समझे ना पीछे इश्वर का नाम रख दिया कोई पा परमात्मा आर्थ है और परमात्मा को जानते ही नहीं है क्या आत्माओं में परमपार्टदरी आत्मा कौन सी आत्मा है इश्वर को जानते ही नहीं पर उनके आर्थ को वो जानते हैं कि इश्वर तो उंचे ते उंचा भगवंत है अब यह ऐसे कभी नहीं कहेंगे कि ऐसा कोई नाम रूप बाला उंचे ते उंचा है यह तो कहें नहीं सकेंगे कोई भी क्योंकि चित्र भी सिर्फ साफ दिखलाते हैं कि उंचे ते उंचा भगवंत है और वो निराकार है फिर उंचे ते उंचे साकार में अगर आबे और वो भी यहां उंचे ते उंचा क्योंकि उसे की पूजा भी तो यहां ही होती है ना मेरी तो पूजा नहीं होती ना ना मैं पूजी बनता हूं ना पूजारी बनता हूं तो देखो जैसे कहते हैं उंचे ते उंचा और उंचे ते उंचा तो इसे दुनिया की ही बात है उंच ते उंच नीच की नीच तो उंचे ते उंचे शिव की पूजा होती है, शिव माना इंकल्यानकारी, तो जरूर निराकार है, निराकारी इस्टेज में है, उसको ही कहा जाता है, वो नीचे उनको कहा जाता है, ब्रह्मा, विष्णु, शंकर, जो नीचे है, त्रमूर्थी शिव की नीचे है, उनको ब्रह्मा, विष्णु, शंकर को देखो, देवता कहा जाता है, कोई को भगवान नें कहा जाता है, ना, कहते हैं, परमात्मा नमा, उनको कहते हैं, देवताये नमा, कहते हैं न, शिव परमात्मा नमा, तो देखो, परमात्मा तो बड़ा हुआ न, यहां तो देखो मनुश्य होते हैं देवताइं भी होते हैं मनुश्य भी होते हैं जो कहते हैं हमेश्व रहे हैं परन्तु गाते तो बिल्कुल डिफरेंट है ना यह तो वंडर है ना देखो मुख से निकली एक बात ब्रह्मा देवताइं नमा विष्णु देवताइं नमा और फिर कहते हैं शिव परमात्मा नमा तो ब्रह्मा विष्णु को भगवान नहीं कहा जा सकता है चलो शंकर भी देवताइं नमा बाकि फिर शिव परमात्मा नमा क्योंकि शिव तो निराकार का नाम है ना तो देखो एक को जाके देखो तब देवताओं को देवता कहा जाता है तो मनुष्य लोग में मनुष्य को मनुष्य कहेगा उनको फिर परमात्मा नमा कैसे कहेंगे मनुष्यों को तो चंजल मनवालि मनुष्य है ना अब सब एक दो परमात्मा नमा थोड़े किया जाता है वो तो सिर्फ एक की बात है और सारा पुर्शार्थ पुर्शार्थ के उपर मदार है अगर कहें सरव्यापी है तो फिर एक दो को परमायतमाहिनमा कहें ना ये तो अरे ये तो बिल्कुल है ही अज्ञान सरव्यापी का ज्ञान इसर को सरव्यापी समझना ये तो बिल्कुल ही पूरा ज्ञान इसको इंसल्ट कहा जाता है और उसी को कहा जाता है कि जो गाया हुए है अंदेर नगरी चौपट्ट राजा तके सेर भाजी तके सेर खाजा तो राजाई भी तो रही है ना यहां तो राजाओं के भी बुद्धी में अभी वह राजाई नहीं है कल तो थे ना तो उनकी बुद्धी में भी तो यह गाया हुआ है ना कि इस्वरा सरव्यापी है अब यह बात उनकी बुद्धी में किसे ने डाला है यह मनुशियों ने ही डाला मनुशियों ने कहां पढ़ा है मनुशियों ने गीता में पढ़ा हुआ है गीता की टीका टिपणियों में पढ़ा हुआ है वो कहते हैं सारी टिपणियों में यह लिखा हुआ है गीता में और कोई वेदों ग्रंतों शास्त्रों की बात नहीं करते हैं यह तो बच्चे भी जानते हैं कि सर्वसास्त्र में श्रोमनी श्रीमत भगवत गीता है तो बगवान की गीता ओ तो जरूर बगवान को याद करते हैं बच्चे और उसी को पतित पावन कहते हैं क्योंकि सभी को पावन बनाना यह तो बगवान का ही काम है न कोई जगत गुरु मनुश्ची थोड़े ही कहते हैं क्या हम तुम पतितों को पावन देवता बनावेंगे और यह गुरु तो खुद तो पावन होते हैं बच्चे तो यह तो नहीं कहेंगे देवताओं के मिसल पावन होते हैं कहेंगे ऐसे पावन तो कोई होते ही नहीं है अभी सभी पतिते हैं और क्यों पतिते हैं वो भी बता दिया साब विष्टा से पैदा होते हैं मूत पलीटी से पैदा होते हैं उसको विष्टा कहो मूत कहो दोनों कहते हैं ना भाड कहो जो चाहिए सो कहो सो भी तो यथार्थ बात है ना बच्चे तो बाप फिर कहते हैं कि जबी मेरे बनते हो अमरत पीते हो तो यह अमरत इसको कहा जाता है ना ज्यान अमरत मंतन करकी अमरत निकाला जाता है कोई कभी भी अंदर सद्धा युक्त भक्ति को अमरत नहीं कहा जाता है नहीं कहा जाता है ना ज्यान को समझ को अमरत कहा जाता है तो भक्ति को अमरत कहा जाता है ज्यान तो नहीं कहा जाता ज्ञान अमर्थ तो नहीं कहा जाता, ज्ञान तो नहीं हुआ न, तो जब भक्ति है, तो है सब भक्ति ही भक्ति, मनुष्य सब भक्ति में है, और ज्ञान का सागर तो एक कोई कहा जाता है, और उनों को इपतित पावन कहा जाता है, सरवका सरगति दाता है, और सारे जगत का गुरू, सारी सच्ची का गुरू, तो अभी तुम बच्चे जानते हो अच्छी तरह से, कि बाबा क्या करते हैं, वो जो भी तत्व हैं, यह जड़ तत्वों को भी पवित्र बनाते हैं, यह ड्रामा में पार्ट नुदा हुआ है, और जड़ तत्वों को भी पवित्र बनना हैं, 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 निमित तो कोई चाहिए ना उनना जड़तत्तों का निमित तो बाप निमित बनते हैं कि सर्व का सदगती दाता साब तत्तों की सदगती तो अभी समझावें कैसे देखो कितने आते हैं आगे जब आते थे इनागरेशन करने के लिए खौद गाटन करने के लिए खोलने के लिए तो उनको तारें दी जाती थी वो पोप भी आते थे तारें दी जाती थे अभी जो गाटन करते हैं उनको समझाने के लिए तारें की जाती है कि भई इनको समझाओ कि ओव नहार विनास के पहले अपने बाप का जन्मसिद्र दिकार लेलो ओम सम्देव